जी तो प्यारे दोस्तों आज में जिस चीज का रिवियू और जिस टॉपिक पर बात करूंगी वो है ग्राफिक कार्ड दोस्तों मेरे पास इस वक्त जो ग्राफिक कार्ड अवेलेबल है वो है एंवीडिया का अच्छह काड्जन के ग्राफिक काड्ड होते हैं फिक हैं इंटल है और एन्वीडिया है जो सबसे जञादा रिकॉमेंडेड है वो एन्वीडिया ही है अच्छा काड्ड जो हlak इन्वीडिया कंपनी का ही होता है इस वक्त जो मेरे हाथ में मॉडल है वो है GTX 760 ठीक है मेरे PC में यही कार्ड लगा हुआ है ठीक है और यह 4GB का कार्ड है आप इसको मैं आपको चारों तरफ से इसको दिखा सकती हूँ आप अच्छे से इसको दे सकते हैं यहां पे भी इसका मॉडल लिखा हुआ है GeForce GTX 760 इसका सबसे ज्यादा मॉडल का फाइदा सबसे ज्यादा आपको तब होता है जब आपने PC में इसके रेलिवेंट ड्राइवर इंस्टॉल करना हो ठीक है आप इसको चारों तरफ से देख सकते हैं इसके अंदर जो पोर्ट है वो HDMI की पोर्ट है ठीक है इसके तरूँ आप इसमें अपने PC को LCD के साथ कनेक्ट कर सकते हैं ठीक है इसमें देखे डबल फैन है डो फैन्स है ठीक है सॉलिड ये चीज़ बनी होई है आप चारों तरफ से देख सकते हैं यहां से यह मदर बोर्ट के साथ कनेक्टिड होता है यह उसकी वो पोर्ट्स हैं ठीक है जहां से इसको सप्लाइ मिलनी है मदर बोर्ट के तरूँ इसने कनेक्ट होना है ठीक है यहां से हमने इसको पावर्ट सप्लाइ देनी है ठीक है और यह दो इसके कूलिंग फैन है ठीक है तो इसके relevant जो इसके लिए सबसे जादा updated driver होगा वो आपको show हो जाएगा ठीक है और एक चीज़ का आपने ज़रूर ख्याल रखना है सबसे पहले आपने अपना operating system चेक कर रहे हैं कि आपका operating system जो है वो 32 bit का है यह 64 bit का है जो इस field से relevant है तो उन्हें system software और application software का पता है वो इस चीज़ से बहुब भी अगाह होंगे ठीक है एक चीज़ का आपने खिलार करें कि अगर आपके PC में 64 bit window है तो आपने graphic card का जो driver है वो भी 64 bit में ही download करना है पिर ही वो accurately काम करेगा अब मेरे दोस्तों के mind में एक चीज़ आ रही होगी कि मतब यह हम card क्यों लगाएं mostly यह gaming अगर आपने high resolution games केलनी है तो भी आप इस card को use करेंगे लगाएंगे जिससे आपकी games जो है वो अच्छे से चलेंगी ठीक है इसके बाद जो graphic का काम करते हैं मतलब उन्होंने heavy softwares लाने हैं जो graphic designing के related हैं यह video editing के related हैं जैसे के adobe after effect, adobe premiere pro है ठीक है और इसके अलावा wondershare film more है, Camtasia, different softwares हैं जो इसको अच्छे से support करते हैं और आप इसमें जब video का export करेंगे तो वो अच्छे से और easily export होगे और speedly और fastly काम करेंगा ठीक है किसी को भी किसी के बारे में कोई issue हो किसी PC के बारे में आप किसी topic में video बनाना चाह रहे हो तो आप मुझे comment section में comment करके कह सकते हैं इंशाला हम in future उसी वीडियो पर बात करेंगे बहुत शुक्रिया अपना बहुत ख्यार रखिए मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ किसी अच्छे से टापिक अफाइस टेक यार अलाहाफिश